वहीं गौ तस्करी के मामले में सिरोंज पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। आपको बता दें, पुलिस ने देर रात गश्त के दौरान बाईपास मार्ग से गौ तस्करी कर भोपाल जा रहे तस्करों को गिरफ्तार किया। साथ ही उनके चंगुल से बावन बछड़ों को भी छुड़वाया। वहीं एक आरोपी अभी भी फरार है। वहीं सभी गोवंश को आरोन रोड स्थित संत सुधा सागर गौशाला में सुरक्षित रखा गया है।
देखिए, आज मध्य रात्रि के बाद हमारे गश्त वाहन हंड्रेड डायल पर तैनात था। उसको सूचना मिली कि एक ट्रक में जो अपने गाय और बछड़े हैं, इनका अवैध रूप से और क्रूरतापूर्वक उनको भरकर शायद वध के लिए ले, ले जाया जा रहा है। ऐसी सूचना मिलने पर उसने आरोन तिराहे पर एक अशोक लीलैंड ट्रक है, इसको रोका था, जहां पहले तो ड्राइवर और कोई बिल्टी दिखाई कि हम तो ये सामान ले जा रहे हैं। जब उसने चेक करने के लिए बताया तो ड्राइवर ने क्लीनर को कहा कि तू जाकर चेक करा, और जैसे ही क्लीनर नीचे उतरता है और ये पीछे की ओर जाने को होते हैं तो ड्राइवर ट्रक लेकर भाग देता है वहाँ से, और क्लीनर भी मौके से फरार हो गया। हमारे आरक्षक ने हंड्रेड डायल से उस वाहन का पीछा किया और करीब 10 किलोमीटर तक उसका पीछा करने के बाद ग्राम पाटन के पास इस ट्रक को रोका है, जिसमें इसने पाया कि पार्टीशन कर मवेशियों को बहुत क्रूरतापूर्वक उनके हाथ और मुंह बांधकर भरा गया था। उनको मुक्त कराया गया है और इलाज किया जा रहा है। पशु के पर ही मवेशी प्रथम दृष्टया जो जान ड्राइवर है, इसने अपना नाम विकास लोधी कुछ बताया है। अभी उसकी तस्दीक की जा रही है कि उसका सही नाम क्या है। तलाश किया जा रहा है उसका, और इसके खिलाफ हम प्रकरण पंजीबद्ध कर रहे हैं। जल्दी ही और भी जो लोग शामिल हैं इसमें उन पर हम कार्रवाई करेंगे। और।